नमस्कार दोस्तों, मैं सुकुमार आपका फिर स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल ASP info hub में। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी ट्रेन के बारे में बताने जा रहा हूं जो उधमपुर से इंदौर जंक्शन के बीच चल रही है। दोस्तों, इस ट्रेन का नाम है Udhampur Indore weekly superfast express. दोस्तों, जब यह ट्रेन उधमपुर से इंदौर जंक्शन की तरफ जाती है तब इसका नंबर होता है 22942 और जब यह ट्रेन इंदौर जंक्शन से उधमपुर की तरफ जाती है तब इसका नंबर होता है 22941। दोस्तों, इस ट्रेन की रैक शेयरिंग दो ट्रेन के साथ है। पहली ट्रेन का नंबर है 19325, 19326। दूसरी ट्रेन का नंबर है 19307, 19308। दोस्तों, इस ट्रेन को उधमपुर से इंदौर जंक्शन की तरफ ले आने का काम BRC based electric engine WAP7 करता है। दोस्तों, इस ट्रेन के सभी कोच LHB rack के हैं। एक EOG coach है, एक SLR coach है, 3 जनरल कोच हैं, एक फर्स्ट AC का कोच है, 2 सेकंड AC के कोच हैं, 6 थर्ड AC के कोच हैं, 8 स्लीपर कोच हैं। टोटल दोस्तों इस ट्रेन में 22 कोच हैं। दोस्तों, यह ट्रेन उधमपुर से इंदौर जंक्शन के बीच का डिस्टेंस जो कि 1476 किलोमीटर का है, 23 घंटे 55 मिनट में पूरा करती है। इस बीच दोस्तों यह ट्रेन 17 रेलवे स्टेशनों पर रुकती है और 235 इंटरमीडिएट रेलवे स्टेशनों पर नहीं रुकती है। इस बीच दोस्तों इस ट्रेन की एवरेज स्पीड 62 किलोमीटर पर घंटे की रफ्तार से होती है। दोस्तों, यह ट्रेन उधमपुर से इंदौर जंक्शन की तरफ हफ्ते में एक दिन बुधवार को जाती है। दोस्तों, यह ट्रेन उधमपुर से चलकर Jammu Tawi, Pathankot cantt, Jalandhar cantt junction, Ludhiana junction, Dhuri junction, Jakhal junction, Jind junction, Rohtak junction, Shakur Basti, Delhi Safdarjung, Mathura junction, Sawai Madhopur junction, Kota junction, Bhawani Mandi, Nagda junction, Ujjain junction, Dewas junction के रास्ते इंदौर जंक्शन पहुंचती है। तो दोस्तों, इस ट्रेन की जनरल इन्फॉर्मेशन के बाद आइए देख लेते हैं इस ट्रेन की स्पीड। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपने इस ट्रेन के जनरल इन्फॉर्मेशन के बारे में जाना और इस ट्रेन की स्पीड को देखा। दोस्तों, इस वीडियो में आपको इस ट्रेन के टाइम टेबल और किराए की जानकारी नहीं दे रहा हूं, क्योंकि दोस्तों किराया कभी भी घट या बढ़ सकता है और टाइम टेबल कभी भी चेंज हो सकता है। तो दोस्तों, आपको यह मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन दबा दीजिए ताकि आप तक मेरी नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन पहुंच सके जल्द से जल्द। धन्यवाद दोस्तों।